हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को एक बार फिर से SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, देखिए आज आप लोगों का एग्जाम हुआ था हिंदी 100 मार्क्स का सेशन 2019 से 2022 वालों का। तो मैं आप लोगों के लिए answer key लेके answer key लेके आई हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को 1 से लेकर 50 तक सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को बता चुकी हूँ। अगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, आप लोगों को प्लेलिस्ट में सभी वीडियो मिल जाएंगे। ओके, पार्ट 1 का answer key का एक अलग प्लेलिस्ट बना दी हूँ, जिसमें से आप लोग सभी सब्जेक्ट का answer key बहुत ही आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग जो क्वेश्चन बाकी है उसको भी हम लोग कर लेते हैं। देखिए 52 नंबर क्वेश्चन क्या है, ढक्कन में कौन सा प्रत्यय है? तो ढक्कन में अन प्रत्यय है, तो आप लोगों का 52 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए 53 क्या है, आंखें फेरना मुहावरे का अर्थ है। तो आंखें फेरना का मतलब होता है उपेक्षा करना। तो 53 का आप लोग का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। 54 क्या है, सुख से रहने भाव हेतु सटीक मुहावरा है। तो सुख से रहना मतलब चैन की बंसी बजाना। तो आप लोगों का 54 का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए अब नेक्स्ट क्या है, 55 नंबर, मुहावरा किस भाषा का शब्द है? तो मुहावरा जो है आप लोगों का वो अरबी भाषा का शब्द है। तो 55 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 56 क्या है, कर्ता कारक का चिन्ह है। तो कर्ता ने कर्म को सभी को याद होता है। तो 56 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। 57 क्या है, कर्ता कारक का अर्थ होता है। तो कर्ता क्या होता है, जो क्रिया को, क्रिया को करने वाले को हम लोग कर्ता कारक कह-, कर्ता कहते हैं। तो हम लोगों का 57 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, 58 इकारांत शब्द होते हैं। तो इकारांत शब्द जो होते हैं वो आप लोगों के स्त्रीलिंग होते हैं। चलिए देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 59 क्या है, व्याल विजय कविता के रचयिता है। तो व्याल विजय कविता के रचयिता है रामधारी सिंह दिनकर। तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 59 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है। देखिए आप लोग जब मैं वीड-, वीडियो प्रीमियर चलाती हूँ तो वाचिंग नाउ रहता है 40, 41 ऐसे करके, और आप लोग का लाइक सिर्फ 19, 20 ही रहता है। तो आप सभी स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं, सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो खत्म हो जाने के बाद comment करके जाइएगा। क्वेश्चन नंबर 60 क्या है, शैल सूता अर्पण असना काव्य पंक्ति में असना का अर्थ है। तो असना का अर्थ क्या हो जाएगा, अपराजित होगा। तो 60 का आप लोग का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, 60 तक तो हो चुका है, अब देखिए 61 से क्या है। आप में से कोई भी ऐसे स्टूडेंट है जो इस चैनल पे आज पहली बार आया है तो उस वो स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पे मिलता रहेगा। इस चैनल पे आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ का क्वेश्चन बैंक बहुत डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री सभी का सॉल्व करवाया जाता है। क्लास ट्वेल्थ का 4 बजे मैथ्स का क्लास डेली होता है। तो अगर आप लोग के कोई भी जूनियर भाई बहन है जो क्लास ट्वेल्थ में इस बार इंटर का एग्जाम देने वाले हैं और उन लोगों को मैथ्स में प्रॉब्लम होता है तो आप लोग 4 बजे भेज दीजिएगा इस चैनल पे, डेली क्लासेज होती है, आज ही से स्टार्ट की हूँ। ओके, कुछ ज़्यादा हुआ भी नहीं है, मैं आज दो हज़ार का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाई हूँ। धीरे धीरे सभी क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाऊंगी और सभी के सभी क्वेश्चन को डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ। तो आप सभी स्टूडेंट आइएगा, मतलब आप सभी तो लोग तो सीनियर है ना, तो अपने जूनियर भाई बहन को बोल दीजिएगा या फिर कोई भी फ्रेंड होगा तो उनको बता दीजिएगा। ओके, सिक्सटी वन नंबर क्या है, ले चल वहाँ बुलावा देकर कविता का मूल भाव क्या है? तो आप लोगों का इसका आध्यात्मिक पलायनवाद। तो आप लोगों का सिक्सटी वन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी टू क्या है, मृतकों के है मृतक जीवितों का ईश्वर पंक्ति किस कविता से ली गई है? तो आप लोगों का ताज कविता से लिया गया हुआ है। ओके, सिक्सटी टू का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए अब नेक्स्ट क्या है, सिक्सटी थ्री के आप लोग का रेणु का उपन्यास कितने चौराहे किस स्वतंत्रता सेनानी को समर्पित है? तो रेणु का उपन्यास जो है कितने चौराहे वो किसका, राम प्रसाद बिस्मिल थे। मैं सिक्सटी थ्री भूल भूल चुकी हूँ अभी, मैं बाद में बताती हूँ। ओके, या फिर किसी को पता होगा तो comment सेक्शन में बता दीजिएगा, अभी याद नहीं आ रहा है मुझे किस, हटाइए उसको। सिक्सटी फोर क्या पुष्प की अभिलाषा कविता का वर्ण्य विषय क्या है? तो आप लोगों का सिक्सटी फोर का देश प्रेम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। पुष्प की अभिलाषा के राइटर कौन थे? माखनलाल चतुर्वेदी। और माखनलाल चतुर्वेदी का ही ये लाइन था, मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर सिर चढ़ा जिस पथ पर जाए वीरन एक। तो ये देश प्रेम के बारे में है। ओके, तो उसी से पता चल गया इसका ऑप्शन नंबर यही करेक्ट होगा। ओके, प्रेमचंद्र की मैं भी पूरा स्टोरी नहीं पढ़ी हुई हूँ, मैं थोड़ा बहुत लाइन जानती हूँ, उसी से जानती हूँ, इसका आंसर ये हो सकता है। सिक्सटी फाइव क्या है, प्रेमचंद्र की कहानियों के संकलन का नाम है। तो प्रेमचंद्र जी के कहानियों का संकलन का नाम है मानसरोवर। तो सिक्सटी फाइव का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। देखिए सिक्सटी सिक्स क्या है, हिमालय कविता का केंद्रीय स्वर है। तो आप लोग का हिमालय कविता का केंद्रीय स्वर है सांस्कृतिक गौरव। तो सिक्सटी सिक्स का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। सिक्सटी सेवन क्या है, निह जो संग संधि से निर्मित शब्द है, तो इसका हो जाएगा निस्संग। तो आप लोग का सिक्सटी सेवन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। किसी भी प्रकार का आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन का आंसर गलत लगता है तो comment सेक्शन में एक साथ मेंशन कीजिएगा, दिस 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 क्वेश्चन गलत है, ताकि मैं एक साथ रेक्टिफाई करके comment सेक्शन में बता के पिन कर दूंगी, ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ऐसे मैं आप लोगों को सभी क्वेश्चन का आंसर सही ही बता रही हूँ। वांडमय का संधि विच्छेद होगा तो वाक जोड़ में, तो सिक्सटी एट का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यन संधि का सूत्र है। तो यन संधि का सूत्र क्या होता है, इको यंची। तो आप लोग का सिक्सटी नाइन का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए सेवेंटी क्या है, व्याकरण में संधि का अर्थ क्या होता है? तो व्याकरण में संधि का अर्थ होता है, संधि में क्या होता है, दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होते हैं ना उसे ही संधि बोलते हैं। संधि मतलब क्या होता है, मिलना। तो आप लोगों का सेवेंटी का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होना चाहिए। ओके, संधि में क्या होता है, संधि मतलब मिलता है। ओके, दो वर्णों के मेल से, तो आप लोग का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का। ओके, तो हम लोग बीस क्वेश्चन कर चुके हैं। अगर आप लोग में से कोई भी ऐसे स्टूडेंट हो जो वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए अब हम लोग देखेंगे सेवेंटी वन नंबर से।
देखिए सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन क्या है, समास रचना में कितने पद होते हैं? समास रचना में कितने पद होते हैं? तो दो पद होते हैं। तो सेवेंटी वन का आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखिए को विभक्ति का लोप होता है, तो को विभक्ति का लोप किसमें होता है? कर्ता ने कर्म को। तो आप लोगों का सेवेंटी टू का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटी थ्री क्या है? देखिए त्रिफला में समास है, तो मैं आप लोगों को क्या ट्रिक बताई थी, पहला जब भी संख्यावाची आएगा तो आप लोग को द्विगु में टिक कर देना है। तो सेवेंटी थ्री का आप लोग का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। द्वंद्व समास का उदाहरण है, तो सभी को पता है द्वंद्व समास जो ऐसे डैश करके दो वर्ड करके जो दिया जाता है ना, वही आप लोगों का द्वंद्व समास होता है। मैक्सिमम टाइम ऐसा ही होता है, जैसे माता पिता में भी ऐसे बीच में डैश आता है तो आप लोग का द्वंद्व समास हो जाता है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है ना सेवेंटी फोर का, वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए अब सेवेंटी फाइव क्या, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन कब प्रारंभ किया? ओके, स्टार्ट कब किए थे वो पूछा जा रहा है, तो नाइनटीन हंड्रेड में स्टार्ट किए थे। तो सेवेंटी फाइव का आप लोग का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। सेवेंटी सिक्स क्या है, कितने चौराहे उपन्यास का मुख्य पात्र क्या है? तो कितने चौराहे उपन्यास का मुख्य पात्र है मनमोहन, सभी को पता होता है। सेवेंटी सिक्स का आप लोग का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए सेवेंटी सेवन क्या है, बड़े भाई साहब कहानी के में कितने, देखिए लास्ट में जो क्वेश्चन दिया हुआ है इधर बहुत ही ईजी है। अब कुछ मतलब कि ऐसा नहीं है कि देखिए जो मैथ ऑनर्स के स्टूडेंट है ना तो उन लोगों का पेपर टू और हिंदी हंड्रेड मार्क्स हार्ड आया है। बाकी सभी जैसे जो केमिस्ट्री ऑनर्स के स्टूडेंट है, फिजिक्स ऑनर्स के स्टूडेंट है, उन लोगों का बहुत ही ईजी क्वेश्चन था सभी के सही पेपर। और हिंदी फिफ्टी मार्क्स तो बहुत ही ईजी था। और इधर का हिंदी हंड्रेड मार्क्स भी अभी जो मैं करवा रही हूँ वो ईजी था, लेकिन पहले जो करवाई थी उसमें से कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जो लाइन बीच के लाइन से पूछ दिया गया था, तो सभी स्टूडेंट पूरा स्टोरी नहीं पढ़ते, जिस वजह से प्रॉब्लम हुआ होगा। तो अच्छा कोई बात नहीं, हंड्रेड में से हंड्रेड तो बनाना नहीं रहता है, पचास ही बनाना होता है। चलिए देखिए अब क्या है आप लोग का, हम लोग कहाँ पे थे, सेवेंटी सेवन हो चुका है। बड़े भाई साहब कहानी के कितने पात्र थे, दो हो जाएगा। सेवेंटी एट क्या है आप लोग का, यह मंदिर का दीप इसे नीरव जलने दो में, में नीरव का अर्थ है। तो आप लोग का देखिए सेवेंटी एट मुझे कंफर्म नहीं है, इसलिए मैं आप लोग को नहीं बता रही हूँ। देखिए सेवेंटी नाइन क्या है, कह मुक्ति भला किस लिए तुझे मैं पाऊँ, कविता किस कृति का हिस्सा है। तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यशोधरा। एट्टी नंबर क्वेश्चन क्या है, तोड़ती पत्थर कविता के केंद्र में समाज का कौन सा वर्ग है। तो इसमें जो है ना मजदूर वर्ग के लोग जो होते हैं ना, वही आप लोगों का इसका आंसर होगा। तो मजदूर वर्ग को सर्व सर्वहारा वर्ग बोला जाता है। तो क्वेश्चन नंबर एट्टी का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट्टी वन क्या है, कितने चौराहे उपन्यास का मुख्य वर्ण विषय क्या है। तो आप लोग का इसका क्या हो जाएगा, कितने चौराहे में स्वतंत्रता के बारे में सब बताया गया था। ओके, तो स्वतंत्रता समकालीन मानसिकता हो जाएगा। तो एट्टी वन का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप लोग का एट्टी टू से। एट्टी टू क्या है, कौन सी पत्रिका भारतेंदु द्वारा संपादित नहीं है। तो आप लोगों का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हरिश्चंद्र मैगनीज मैगजीन।
चलिए देखिए 82 हो गया। 83 क्या है, मंगल में लेखक ने चित्रित किया है तो पुरुष सौंदर्य और स्वाभिमान। तो आप लोग का 83 का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या, कवि नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या है? तो कवि नागार्जुन का वास्तविक नाम वैद्यनाथ मिश्र है। तो आप लोगों का 84 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या, भकोलिया किस रचना की स्त्री पात्र है? तो भकोलिया जो है ना वो आप लोगों का मंगर की पत्नी रहती है। तो आप लोगों का 85 का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या नेक्स्ट, दुर्मुख खरगोश किस लेखक की रचना है? तो दुर्मुख खरगोश जो है वो आप लोगों को महादेवी वर्मा की रचना है। अगर कोई भी ऐसे स्टूडेंट है जिनका सेशन 2020 से 2023 है और वो इस वीडियो को देख रहे हैं कैसा क्वेश्चन आया है कैसा नहीं, तो उन लोगों से यही सजेशन है आप लोग कहानी को भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा ताकि लाइन से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो क-, क-, पूरा अच्छे से एग्जैक्ट तो नहीं याद रहेगा अगर पढ़ भी लेते हैं फिर भी, लेकिन हाँ पढ़ के थोड़ा बहुत अंदाजा हो जाएगा अगर इस टाइप का बात जो है उस कहानी में पढ़े थे, इसलिए कहानी पढ़ लीजिएगा। तो 86 का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 87 क्या है, रामकथा में दुर्मुख कौन था? तो रामकथा में जो दुर्मुख था ना वो श्री राम का गुप्तचर था। ओके, आप लोगों का 87 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। चलिए देखिए 87 देख चुके हैं। 88 क्या है, दुर्मुख खरगोश में शस्क वधु का नाम है। तो दुर्मुख खरगोश में शस्क वधु का नाम तुलसी था। ओके, ऐसे 88 मुझे कंफर्म नहीं है। चलिए देखिए 89 क्या है, वसंत आ गया है किस विद्या की रचना है? तो ये एक ललित निबंध है। तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 89 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 90 नंबर क्वेश्चन क्या है, कितने चौराहे उपन्यास के पात्र किस विचारधारा से प्रभावित? देखिए आप अभी जितने वाचिंग ना हुए ना सभी के सभी वीडियो को लाइक कीजिए पहले। 90 नंबर क्वेश्चन क्या है, कितने चौराहे उपन्यास के पात्र किस विचारधारा से प्रभावित है? तो आप लोगों का इसका करेक्ट क्या हो जाएगा, गांधीवाद। तो आप लोगों का 90 का ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। 91 क्या है, वसंत आ गया है में लेखक किस परिसर का वर्णन करता है? तो आप लोग का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शांति निकेतन। तो 91 का आप लोग का ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए 91 तक हो चुका है, अब बस 9 क्वेश्चन ही बाकी है। चलिए देखिए 92 क्या है, कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर द्वारा अनुदित है? तो आप लोग का इसका हो जाएगा आत्मिक आत्मा की आंखें। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या, फणीश्वरनाथ रेणु उपन्यास कितने चौराहे का जो पब्लिकेशन है ना वो आप लोगों का कब हुआ था? तो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 93 जो था, फणीश्वरनाथ रेणु का उपन्यास कितने चौराहे का प्रकाशन कब हुआ? तो ये आप लोगों का 1966 में हुआ था। रोहुआ सब मिल के आवाहु भारत भाई किस कविता की पंक्ति है? तो आप लोगों का ये जो कविता है ना ये भारत दुर्दशा कविता की पंक्ति है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या, काशी वर्णन कविता का वर्ण्य विषय क्या है? तो आप लोगों का काशी वर्णन का वर्ण्य विषय है पौरा-, पौराणिक महात्म्य है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है, 95 मुझे कंफर्म नहीं है।
देखिए 96 क्या अम्भोजों से रहित न कभी अंक हो वापिका का में अम्भोज का अर्थ क्या है? तो देखिए 96 97 मुझे नहीं पता, मैं इसको हटाती हूँ। 98 क्या है, कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता किस विद्या की रचना है? तो ये आप लोग का निबंध हो जाएगा इसका। 98 है ना, हाँ 98 का सी बिल्कुल करेक्ट है। 99 क्या है, खड़ी बोली के प्रथम मौलिक निबंधकार है, तो आप लोग के मैथिली शरण गुप्त जी हो जाएंगे। 100 क्या है, भारतेंदु कृत कुछ आप बीती कुछ जग बीती। देखिए मैं आप लोगों को ये बता दूं, ये क्वेश्चन गेस पेपर में दिया हुआ था, तो उसमें उसका इसका आंसर निबंध दिया हुआ था। ओके, भारतेंदु कृत कुछ आप बीती कुछ जग बीती किस विद्या की रचना है, तो गेस पेपर में निबंध दिया हुआ था, लेकिन मुझे लग रहा है इसका संस्मरण होना चाहिए। ओके, ऐसे आप लोग कहीं और से भी देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 100 जो गेस पेपर में दिया था वही वो भी बता दी, और जो लग रहा है वो भी बता दी। तो चलिए मैं आप लोगों को सभी के सभी 100 क्वेश्चन का आंसर बता दी। मैं 4-5 क्वेश्चन आप लोग को नहीं बताई हूँ, तो वो आप लोग कहीं और से पता कर लीजिएगा। मुझे जहाँ तक पता था मैं आप लोगों को बता दी। ओके, तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को मैक्सिमम स्टूडेंट के पास वीडियो को पहुंचा देना है और वीडियो को लाइक करके चले जाइए। ओके बाय, फिर से मिलते हैं हम लोग किसी भी नए वीडियो में किसी भी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, thanks for watching my video and thanks for coming SUPRIYA EDUCATION HUB. Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा। All the very best for your next exam. अब तो आप लोग का एग्जाम भी खत्म हो गया, आप पार्ट 2 की पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। Okay bye.